सपना की किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे आम पन्ना ये कच्चे आमों से बनता है ये देखो मैंने ऐसे कच्चे आम ले लिए इनको धो कर छील के और टुकडे काट लिए मैंने आधा किलो आम लिए है उसको फिर मैंने दो गिलास पानी डालकर पुकर में दो सेटी लगवा कर उबाल लिया ये मैंने पहले से करके रख ये देखो अब इसको हम मिक्सी में डालकर कृश करेंगे अब हमने एक कटोड़ी चीनी लिए है आधा किलो पल्प में एक टोड़ी चीनी यह मैंने इसमें डाल दी और अब हम इसको चान लेंगे इसको गर्मियों में पियो इसको पीने से लू नहीं लगती आप सुबह एक गिलास पी के जाओ शाम तक एकदम फ्रेश रहते हैं यह बहुत अच्छा है गर्मियों की यह बहुत बढ़िया ड्रेंक है पल्प चान कर त्यार कर लिया है इसमें मैंने एक टोड़ी चीनी डाली है आप अपने टेस्ट के कॉडिंग कम ज़्यादा डाल सकते हो और शुगर पेशेंट है तो उसको आप शुगर फ्री डाल कर भी दे सकते हो इसमें फिर चीनी आप अवाइड करो शुगर फ्री डाल दो अब हम इसकी दो कड़्ची दो कड़्ची हमने सिरफ डाल दिया आधा चम्मच हम ड्राई पुदी ना डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ जेरा और आधा ही चम्मच हम इसमें ब्लैक सॉल्ट डालेंगे और उपर से हम पहले थोड़ा पानी डालेंगे फिर थोड़ी आइस डालेंगे और थोड़ा पानी उपर से फिर एड़ करेंगे स्टार करेंगे हम और मैंने अपने किचन गार्डन से यह मेरे पुदीना लगा हुआ था उससे फ्रेश तोड़ा है इससे हम इसको डेकोरेट कर देंगे हमारा आमपना रेडी है यह बनाएंगे इसमें हम दो कड़्छी डालेंगे और ऐसे ही आदा चम्मच हमने ड्राइप दीना आदा चम्मच भुना जीरा और आदा चम्मच हमने नमक डाला फिर उपर से हमने आइस डालनी है आइस के आप क्यूब्स भी डाल सकते हो मैं यह क्रश करके डाल रही है हम इसमें सोडा डालेंगे और इसके उपर डेकोरेट कर देगे यह आपकी गर्मियों की रिफ्रेशिंग ड्रिंक इससे आप अपने घर पर जरूर ट्राई कीजिए और अगर पसंद आए तो कमेंट कीजिए कमेंट करके मुझे बताईए कैसा आपको लगा और प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब चूट केजिए